नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ चूरू द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel CCERAJGCRCHURU को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हिंदी साहित्य के साथ साथ आप अन्य कक्षाओं अन्य कक्षाओं के साथ साथ अन्य विषयों का भी आप अध्ययन कर सकें। आज की इस कक्षा में हम बीए भाग द्वितीय के पाठ्यक्रम में संकलित कवि गिरधर कविराय का अध्ययन करने जा रहे हैं। गिरधर कविराय रीतिकालीन कवि हैं और शिव सिंह सेंगर, जिन्होंने शिव सिंह सरोज नाम से हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है, उस इतिहास ग्रंथ में गिरधर कविराय जी का जन्म 1713 में माना गया है। ऐसा माना जाता है कि कवि गिरधर राय का एक बड़ई से किसी विषय को लेकर अनबन हो गई और कवि से बदला लेने के लिए बड़ई ने एक रणनीति बनाई और वह बड़ई राजा के पास गया और राजा से कहा कि हे राजा, कि इस चारपाई पर जैसे ही कोई व्यक्ति सोएगा उसके चारों कोनों पर लगे चार पंख चलने लगेंगे। मैं ऐसा एक चारपाई, ऐसा एक पलंग बना सकता हूँ। राजा बड़े प्रसन्न हुए। राजा ने कहा कि ठीक, आप बनाइए। तो बड़े ने कहा कि हे महाराज, मैं ऐसी चारपाई, ऐसा पलंग तो बना सकता हूँ, लेकिन मुझे इसके लिए जिस पेड़ विशेष की ज़रूरत है वो पेड़ गिरधर कविराय के आँगन में है, बेर का पेड़। अगर वो मुझे मिल जाए तो मैं आपको ऐसा पेड़, ऐसा पलंग, ऐसी चारपाई बना करके दे सकता हूँ। राजा के आदेश पर गिरधर कविराय के आँगन में उगे हुए वृक्ष को काटा गया। कवि गिरधर राय ने उसका विरोध किया। अंत में कवि गिरधर राय दुखी होकर उस प्रदेश को छोड़ के चले गए। उस प्रदेश में फिर जीवन भर कभी भी नहीं गए। वे अपनी पत्नी के साथ जीवन भर गाकर मांगकर खाते रहे। बीच बीच में हम देखते हैं कि इनके पदों का जब हम हम अध्ययन करेंगे तो साईं नाम है वो बीच बीच में आएगा। ऐसा कहा जाता है कि साईं के नाम से लिखे गए पद उनकी पत्नी के ही हैं। कवि गिरधर राय की जो कुंडलियाँ हैं, उनका एक संग्रह किया गया है और सबसे बड़ा संग्रह खेमराज श्री कृष्णदास बम्बई द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में किया गया, जिसमें चार सौ सत्तावन कुंडलियाँ हैं। उत्तर भारत की जब हम बात करते हैं तो गिरधर कविराय की कुंडलियाँ बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में हम उनकी कुंडलियों को सुन सकते हैं, क्योंकि ये कुंडलियाँ बहुत ही सरल भाषा में रची गई हैं। उनकी भाषा अवधि रही है और गिरधर कविराय की जो कुंडलियाँ हैं वो नीति काव्य के अंतर्गत आती हैं, जिसमें जाति, पिता पुत्र, सत्य, संगीत, युग, नारी, ईश्वर आदि का वर्णन है। और ये नीतियाँ जीवन के अनुभवों पर आधारित हैं, लेकिन काव्य की दृष्टि से बड़ी ही रोचक हैं। तो आज की इस कक्षा में हम गिरधर कविराय जी की कुंडलियों का अध्ययन करने जा रहे हैं। तो देखिए इसमें क्या है, कवि कह रहे हैं, पुत्र प्राण ते अधिक है, चारियु युग परिमाण, सो दशरथ नरप परिहरेहु, तन वचन न दीनो जान। पुत्र प्राण ते अधिक है, चारियु युग परिमाण, सो दशरथ नरप परिहरेहु, तन वचन न दीने जान। इस कुंडलियों में कवि गिरधर राय ने प्राण के साथ साथ वचन पालन, प्रण पालन और वचन पालन दोनों का महत्व गिरधर कविराय ने बताया है। और क्या बता रहे हैं देखिए कि चारों ही युगों से, चारों ही युगों से कौन कौन से युग? आपका सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। इन चारों ही युगों से यह सत्य प्रमाण मिलता है कि इस संसार में व्यक्ति अपने पुत्र को प्राणों से भी अधिक प्रेम करता है। पुत्र प्राण ते अधिक है कि पुत्र प्राणों से भी अधिक प्यारा है। चारों युग परिमाण, चारों युग इस बात का प्रमाण है या यह सत्य प्रमाण हमें चारों युगों में देखने को मिलता है। सो दशरथ नृप परिहरेहु तन वचन न दीनो जान। और क्या है? ऐसे प्राणों से भी अधिक प्रिय पुत्र राम को, देखिए प्राणों से प्रिय किसे कहा है? पुत्र को। और आगे देखिए क्या है, सो दशरथ नृप परिहरेहु तन वचन न दीनो जान। ऐसे प्राणों से भी प्रिय पुत्र राम को राजा दशरथ ने त्याग दिया और अपने शरीर की चिंता न करके वचनों की रक्षा की। सो दशरथ नृप परिहरेहु, ऐसे प्राणों से प्रिय पुत्र श्री राम को दशरथ राजा दशरथ ने परिहरेहु त्याग दिया। तन वचन न दीनो जान, तन अपना शरीर त्याग दिया, वचन न दीनो जान, लेकिन वचनों की रक्षा की। वचन न दीनो जान बड़े की बूझी बड़ाई, बात रहे सो काज और बरु रस बर जाई। दे और क्या है देखिए, वचन ने दीनो जान बड़े की बूझी बड़ाई, कि बड़े लोगों की बड़ाई, बड़े लोगों का यश इसी में है कि वे अपने वचनों का पालन करना नहीं भूलते हैं, चाहे उनका सब कुछ चला जाए, परंतु वे अपने प्राणों की या अपने वचनों की रक्षा करने के लिए ऐसा कार्य करते हैं जिससे उनकी कीर्ति संसार में रह जाती है। देखिए क्या है, वचन ने दीनो जान बड़े की बूझी बड़ाई, बात रहे सो काज और बरु रस बस जाई।
कि उनका सब कुछ चला जाए, लेकिन उनकी बात नहीं जानी चाहिए। उनका वचन की रक्षा के लिए वो ऐसे कार्य कर जाते हैं। कह गिरधर कवि राय भये नृप दशरथ ऐसे, पुत्र प्राण परिहरे वचन परिहरे न ऐसे। और क्या कहते हैं कि ऐसे ही लोगों की जिनकी संसार भर में कीर्ति रह जाती है, उनका यश रह जाता है। गिरधर कवि राय कहते हैं कि राजा दशरथ ऐसे हुए हैं कि जिन्होंने अपने प्राणों से भी प्रिय पुत्र को त्याग दिया, परंतु अपने वचन या प्राण को नहीं त्यागा। इस पद में हम देखते हैं कि कवि गिरधर राय ने वचन और प्रण पालन का महत्व बताया है कि बड़े व्यक्तियों की बड़ाई इसी में है कि वे अपने प्राण त्याग देते हैं, लेकिन वचनों को वो नहीं तोड़ते। और इसी से इस संसार भर में उनकी बड़ाई, उनकी कीर्ति, उनका यश रहता है। इस तरह से इस पद में हम देखते हैं कि कवि ने वचन पालन और प्रतिज्ञा निर्वाह का संदेश दिया है। इसमें प्रसिद्ध राम कथा का भी उदाहरण दिया गया है। जब हम अलंकारों की बात करते हैं तो इस पद में हमें अनुप्रास, यमक और दृष्टांत अलंकार प्रयुक्त हुआ है। छंद की हम जब बात करते हैं तो देखिए, गिरधर कविराय की कुंडलियाँ। कुंडलियाँ क्या हैं? कुंडलियाँ एक छंद का नाम है जो दोहा और रोला के मिश्रण से कुंडलियाँ छंद बनता है। इसमें पहले दोहा छंद आता है और दोहो छंद में अगर हम रोला छंद भी जोड़ देते हैं तो वो कुंडलियाँ छंद बन जाता है। इसमें प्रथम दो पंक्तियाँ दोहे छंद की होती हैं और अंतिम चार पंक्तियाँ रोला छंद की होती हैं और इन दोनों के मिश्रण से कुंडलियाँ छंद बनता है। और गिरधर कविराय ने कुंडलियाँ छंद में ही काव्य लिखा है, इसीलिए गिरधर कविराय की कुंडलियाँ प्रसिद्ध हैं। आपकी, अगर आपको हमारी ये क्लासेस अच्छी लगी हैं, आपने कुछ सीखा है तो लाइक करना न भूलें और साथ में हमारे यूट्यूब चैनल, एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, CCERAJGCRCHURU CLASSES को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हिंदी साहित्य के साथ आप अन्य विषयों का अध्ययन कर सकें। अगली कक्षा में हम फिर से गिरधर कविराय की ही एक नई कुंडलियाँ लेके आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।